संविधान दिवस आज जानिए कब और क्यों हुई, इसे मानने की शुरुआत और इसका क्या है महत्व। हमारे देश का संविधान कई सिद्धांतों को समेटे है, जिनके आधार पर देश की सरकार और नागरिकों के लिए मौलिक राजनीतिक सिद्धांत, प्रक्रियाएं, अधिकार, दिशा निर्देश, कानून तय किए गए हैं। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास में भारतीय संविधान सभा की ओर से संविधान को अंगीकार किया गया था। संविधान दिवस मनाने की परंपरा की शुरुआत साल दो हज़ार पंद्रह से की गई। तब से छब्बीस जनवरी को संविधान दिवस के रूप में मनाते हुए प्रतिवर्ष अनुसार इस वर्ष भी DONGARGARH तहसील परिसर स्थित में संविधान दिवस मनाई गई और इसके निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की प्रतिमा पर बौद्ध समाज के सामाजिक बंधुओं और सभी धर्म के संविधान को मानने वाले लोग उपस्थित परित्राण पाठ पूजा अर्चना करते हुए सभी मानव समुदाय द्वारा संविधान दिवस की एक दूसरे को बधाई दी गई। इस अवसर पर बौद्ध समाज के अध्यक्ष मुन्नालाल नंदेश्वर, प्रज्ञागिरी ट्रस्ट के अध्यक्ष विनोद खांडेकर, अनिल मिश्राम, विलास सहारे, अमिताभ दुफारे, मिलन टेबुरकर, धीरज मिश्राम एवं अन्य सभी लोग उपस्थित थे।
दिवस मना रहे हैं, तो संविधान को लेकर के जनमानस को क्या कहना चाहेंगे? लोग हैं, अन्य समुदाय के लोग हैं, सारे लोग हैं,
आज का दिन पूरा विश्व के लिए बहुत ही ऐतिहासिक दिन है, क्योंकि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने संविधान का निर्माण कर भारत को सौंपा था। और पूरे विश्व का भारत का संविधान ऐसा है कि जो पूरे विश्व में उसकी प्रशंसा की जा रही है। लेकिन बहुत दुख की बात है कि हमारे भारत में जिस बाबा साहेब ने इतनी मेहनत करके संविधान को बनाया, उसका उतना महत्व नहीं मिल रहा है। आज के दिन हम सभी देशवासियों के लिए, हमारे समाज के लिए बहुत गर्व का विषय है। आज हम तिहत्तरवां संविधान दिवस मनाने जा रहे हैं और प्रतिवर्षानुसार इस वर्ष भी तहसील कार्यालय में उपस्थित डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा माल्यार्पण करने के लिए पूरा समाज यहाँ उपस्थित हुआ है। मैं पूरे भारतवासियों को, पूरे विश्व के जितने भी लोग हैं, उनको आज संविधान दिवस की बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ और उनसे निवेदन भी करना चाहता हूँ कि संविधान को जिस बाबा साहेब ने इतनी मेहनत से बनाया, उसका पालन किया जाए ताकि संविधान सुरक्षित रहे। ये मैं आज निवेदन करना चाहता हूँ।
विश्व मना रहा है बाबा साहब के संविधान को लेकर के, और इस अवसर पर आप क्या कहना चाहेंगे? जो लोग संविधान को मान रहे हैं और जो लोग परिवर्तन करने का किसी प्रकार से जो ऊपर षड्यंत्र चल रहा है, बहुत लोग ऐसे लोग हैं, तो आज इस उपलक्ष्य में क्या आप प्रतिक्रिया देते हैं, बताइए।
भारतीय संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान बनाकर तैयार किया था। भारत सरकार ने उसे छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अंगीकार किया है। मैं सर्वप्रथम डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर जी को प्रणाम करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ कि इन्होंने इतना बढ़िया लोकतंत्र के लिए संविधान बनाया।
DONGARGAH से अमरीश टांडिया की रिपोर्ट। बस देखते रहिए CG vision TV.